मैं गामा में तीन सो बेड़ वाले अस्पताल नर्माण की स्विक्रिप्टी मिलने पर कॉंग्रेसी कारेकर्तों ने मनाया जश्न बिधायक दीबी का पांडे के नेतरित में उत्साहिद कॉंग्रेसी ओने बाटे लड़ू लंबे समय से शेत्रे के लोगों की थी मांग बिधायक ने कहा जल्द पूरा होगा काम जन्ता से किया वादा निभाया जारकन काबिनेट ने गोड़ा के महगामा में तीन सो बेड़ के अस्पताल निर्माण की स्विक्रिती दे दी है अस्पताल की स्विक्रिते मिलने की खुशी में सोंबार की देश शाम विधायक दिपिका सिंग पांडे की नितरिक्ट में कॉंग्रेसी कारेकरताओं ने बसवा चौक पर जमकर आतिशवाजी किया और मिठाई बाटकर खुशी का इजहार किया इस दोरन विधायक दिपिका सिंग पांडे ने बताये कि जार्खन कैबिनीट द्वारा तीन अरब सात करोड़ चौवालिस लाख पचपन हजार आट सो रुपे की लागत से तीन सो बेड का अस्पताल बनाने के लिए जार्खन सरकार का सबसे बड़ा योगदान है इसके लिए विधायक ने मुख्य मंतरी हेमन सोरिन विधायक दल के नेता आलमगीर आलम स्वास्त मंतरी बना गुपता को महगामा की जनता की ओर से बधाय देते हुए कहा कि अस्पताल निर्मान का प्रोजेक्ट तेरा वर्षों से लंबित था यूपीय की जब सरकार थी तो ACL द्वारा CSR मद से 25 एकड़ जमीन पर 300 बेट के अस्पताल निर्मान का प्रस्ताव को पास किया गया था लेकिन जमीन पर काम अब जाकर हुआ है बिधायक टीपिका सिंग्वांडे ने कहा कि ये अस्पताल आसपास के दूसरे जिले से सबसे बड़ा आसपताल बनेगा इसमें बेहतर स्वास्थ सुविधाय लोगों को मिलेगी साथ ही आसपास के इलागे में रोजगार का आउसर भी बढ़ेगा इस आउसर पर अस्थानीय लोगों तथा कॉंग्रेसी कारेकरता द्वारा विधायक को गुल्दस्ता देकर बधाई दी गई इंडियानियोज वायरल बिहार चारकन के लिए गुड़ा से अजे कुमार मंडल की रिपोर्ट मैं इसके लिए महागडबनन की सरकार को हमारे मुख्य मंत्री आदनेश श्री हेमन सोरें जी को इदाय दल की नेता श्री आलमगेर जी को अस्वास मंत्री बन्ना गुटता जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ कि वर्षों से अलम्बित यब लेरवा साल है इस प्रोजेक्ट के बास करनेगा यूपे की जब सरकार थी तो सीसार के माले से इसको पास किया गया था लेकिन इसको जमीन पर उतरने का रास्ता अब जाकर के प्रशस्त हुआ है इस अब ताकी जन्ता की तरफ से पुटा की जन्ता की तरफ से आदने मुखि मंत्री जी का जिधायिक भी तो दीर आंपीर अलम जी अर स्वास मंत्री बना मुप्ता जी का प्रिदय से धन्यवाद करती हूँ या अस्पताल मुझे लगता है कि हम लोगों के जिले में आजपास के जिले में सबसे बड़ा अस्पताल बनता है और मेगामात की जंता को यहां पर इस अस्पताल के बनने से ना सिर्फ स्वास सेवाएं बैतर होंगी बलकि आजपास के जो हमारे रहने वाले हैं उन इलाकों में रोज़दार के भी अफसर बहुत कई गुना जो हैं हमारे लागे में बढ़ेगी आप सब लोगों भी बढ़ाए देते हूं हमारे इसमान को होत मुखता से ताकत देते रहे हैं तमाम जंता का जिए अपको लगवी के काम के तो आपको बन रहा है ना इसके बाद हमोगी